अस्सलाम वालेकुम and welcome to INFOTECH COMPUTER ITC। मैं हूं शायान सिद्दीकी और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं Insert Tab. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, Insert Tab में हमारे पास बहुत सारे ग्रुप्स हैं, जैसे table, illustration, chart, three D map, sparklines, filters, links, text और सिंबल्स। ठीक है, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इलिस्ट्रेशन, चार्ट और स्पार्क लाइंस। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसकी पार्ट टू बनाऊंगा मैं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे लिंक्स, टेक्स्ट और सिंबल्स। अच्छा, फिर बचेंगे हमारे पास ये टेबल्स और ये फिल्टर ग्रुप। ये जो है टेबल्स में पाइवट टेबल या टेबल, टेबल तो आसान है, पाइवट टेबल बेसिकली थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, इसको मुझे आपको समझाने की ज़रूरत है डिटेल में। तो इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा मैं, जिसमें हम लोग सिर्फ समझेंगे पाइवट टेबल क्या होती है। ठीक है, क्योंकि टेबल का तो बहुत आसान काम है, वो मैं उसी उसी क्लास में आपको थोड़ा सा बता दूंगा। इसके अलावा ये जो फिल्टर ऑप्शन है, ये भी स्लाइसर और टाइमलाइन, इन दोनों के लिए हमें पाइवट टेबल का पढ़ना या समझना ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए ये इससे लिंक करता है। तो ये भी हम उसके बाद वाली क्लास में, पर्टिकुलर क्लास में पढ़ लेंगे। ठीक है, ये दोनों एडवांस एक्सेल के ऑप्शन हैं। तो बेसिकली अभी हम लोग कर रहे हैं बेसिक एक्सेल पर काम। ठीक है, तो इसलिए अभी मैं इसको और स्किप कर रहा हूँ। जब हम लोग एडवांस लेवल पर आएंगे तो इंशाल्लाह इन पर आपको डेडिकेटेड इन डिटेल वीडियोस मिल जाएंगी। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इलिस्ट्रेशन ग्रुप। इलिस्ट्रेशन ग्रुप में आपको पिक्चर दी हुई है कि अगर आपके पास कोई भी पिक्चर है कंप्यूटर में या आप ऑनलाइन लेना चाह रहे हो तो आप ये दो ऑप्शन यूज़ करके ऑनलाइन या अपने कंप्यूटर से पिक्चर ला सकते हो यहाँ पर। जैसे अगर आप लोग एम एस वर्ड के हमारे ट्यूटोरियल्स देख कर आए हों और अगर आपको एम एस वर्ड सीखना है तो उस पर भी हमने पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप वो जाके देख सकते हैं। सीक्वेंस वाइज वहाँ पे आपको lectures, classes, assignment, short keys पर क्लासेस मिल जाएंगी, वो आप वहाँ पे जाके देख के सीख सकते हैं। और जो लोग हमारे साथ एम एस वर्ड का पूरा कोर्स पढ़ते हुए आ रहे हैं उनको पता होगा कि इस पिक्चर को कैसे यूज़ करना है, इस पर किस तरह से काम करते हैं, या जैसे हम लोग ये पढ़ेंगे हाइपरलिंक, टेक्स्ट बॉक्स या सिंबल्स वगैरह, ये सब हम लोग एम एस वर्ड में भी पढ़कर आए थे इन डिटेल, तो उनको याद आ जाएगा हाँ यार ये वही सारी चीज़ें। और जिसने एम एस वर्ड नहीं पढ़ा, जो इन जो बंदा हमें आज की क्लास से ज्वाइन कर रहा है वो अगर एम एस वर्ड पढ़ना चाहता हो तो उस पर पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वो आप जाके देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप स्टार्ट से एक्सेल सीखना चाह रहे हो तो उस पर भी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सीक्वेंस वाइज क्लासेस सारी अपलोडेड हैं, आप वो स्टार्ट से देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का नाम होगा basic Excel to Excel expert. अभी हम लोग किस लेवल में हैं? एक्सेल बेसिक पे। ठीक है, बस कुछ क्लासेस रह गई हैं, उसके बाद इंशाल्लाह हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एडवांस एक्सेल। ठीक है, तो देखें सबसे पहले मैं चाह रहा हूँ कि भाई मुझे अपने पीसी से कोई फ़ाइल चाहिए, तो मैंने इस पर क्लिक किया। अभी आपके पास एक फ़ाइल खोल देगा, ये बता दो कि आपकी पिक्चर कहाँ पर है, जहाँ पर भी आपके पास पिक्चर हो वहाँ से आप उसको खोल सकते हो। ये पिक्चर है, इंसर्ट कर दिया मैंने इसको और ये आ गई, ठीक है। अब ये काफ़ी बड़ी है तो आप इसको छोटा कर सकते हो, अपने मुताबिक एडजस्ट करवा सकते हो, सही है। ये आ गई आपकी पिक्चर। इसके अलावा अगर यहाँ पर आप आ जाओ, जब भी आप कोई भी पिक्चर लेते हो अपने पीसी से या इंटरनेट से, तो आपके पास एक टैब आ जाती है पिक्चर टूल्स के नाम से, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं कि अगर आपको बैकग्राउंड रिमूव करना हो, कलर करेक्शंस चाहिए हो, कलर फिल्टर्स चाहिए हो, कलर करेक्शन मतलब ब्राइटनेस, लाइटनेस, कलर इफेक्ट्स चाहिए हो, फिल्टर्स चाहिए हो, तो आप ये यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप चाह रहे हो कि इसके यार कोई बॉर्डर्स बॉर्डर्स हो जाए, फ्रेम बन जाए, तो उसके बहुत सारे फॉर्मेट्स आपको यहाँ पर दिए हुए हैं, आप यहाँ से ये यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ से आप जो करना चाहो वो यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो। अच्छा, इस पिक्चर के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, ये हमने ChatGPT का कोर्स करवाया था, ये भी आपको प्लेलिस्ट की मिल जाएगी अगर आप सीखना चाहते हैं एआई क्या होता है, ChatGPT पे किस तरह से काम करते हैं। वैसे अब तो तकरीबन सबको पता ही होगा, लेकिन अगर आपको नहीं पता तो आप बहुत पीछे हैं। तो आप अगर सीखना चाहें तो इस पर भी आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, किस तरह से यूज़ करना है, क्या करना है, कैसे करना है, ChatGPT है क्या, सब इनिशियल से एडवांस तक आपको सब पता चल जाएगा वहाँ पर। तो आप वो प्लेलिस्ट में जाके ये देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये ऑप्शन हम जैसा भी मैं आपको बता रहा था, ये हम एम एस वर्ड में भी पढ़ कर आए थे, तो सिंपल वही है जो एम एस वर्ड में काम था, यहाँ पर भी इसका काम यही है कि ये आपको पिक्चर प्रोवाइड कर देता है। ऐसे अगर आप कोई ऑनलाइन पिक्चर लेना चाह रहे हो तो इसके लिए आपका नेट कनेक्शन ज़रूरी है, लाजमी सी बात है। फिर आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो, वो पिक्चर डायरेक्ट आपके पास आ जाएगी। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ लिखा था हाउस Pictures, यहाँ पर मेरे पास बहुत सारी Pictures आ गई। तो आप यहाँ से जो चाह रहे हो उस पर क्लिक करो और इंसर्ट कर दो, ये आ जाएगी आपके पास पिक्चर, ठीक है। फिर वही काम कि आप इसको छोटा या बड़ा कर लो, जैसे आपको करना है या जहाँ इसको रखना है आप वहाँ पर इसको रख सकते हो। और इस पर आप जो भी वर्किंग करना चाहो, इसके बॉर्डर्स वगैरह करना चाहो ये भी आप कर सकते हो, या बॉर्डर्स के आप थिकनेस बढ़ाना चाहते हो, विड्थ बढ़ाना चाहते हो, यहाँ से आप वो भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। डैशेज़ में करना चाहते हो आप यहाँ से जाके इसको डैशेज़ या डॉट्स वगैरह में भी कर सकते हो ईजिली, ठीक है। कोई इफेक्ट देना चाह रहे हो इस पर, रिफ्लेक्शन, शेडो, ग्लो, ये सब आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये वही ऑप्शन हैं जो हम लोग एम एस वर्ड में पढ़ कर आए थे Insert Tab में, Pictures में। ये मैं सिर्फ इसलिए थोड़ा सा बता रहा हूँ कि जिसने वो नहीं पढ़ा होगा तो उसको यहाँ पर पता चल जाए कि हाँ यार ये होता है पिक्चर का काम, ठीक है। आगे आ जाते हैं जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है Shapes. यहाँ पर आपको बहुत सारे Shapes मिल जाएंगे, जिस भी तरीके के आप जो भी यूज़ करना चाह रहे हो यहाँ पे, तो आप उस तरह का शेप लेके ड्रॉ कर सकते हो, जैसे हम लोग वही बात एम एस वर्ड में कर कर आए थे, ठीक है। तो आप जैसा भी शेप ले लो यहाँ आ जाएगा। अगर इसमें लिखना है आपको, राइट क्लिक करो, ऐड टेक्स्ट कर लो और आप इसमें लिख भी सकते हो। इसका बेनिफिट आपको ये मिलता है कि पहली चीज़ आप इसमें लिख सकते हो और दूसरी चीज़ आप इसको मूव करवा सकते हो, अगर मैं एक्सेल में यहाँ पर कुछ लिखता हूँ, देखो मैं इसको मूव नहीं कर सकता कहीं पर भी, लेकिन ये शेप का बेनिफिट ये होता है कि आप इसको ईजीली लिखने के बाद भी मूव कर सकते हो। और जब आप ये लेते हो आपके पास एक टैब आती है फॉर्मेट टैब, जिससे आप इनकी फॉर्मेटिंग कर सकते हो। जैसे ये जो शेप है ये किस कलर का होना चाहिए, पहले तो आपको यहाँ पे कुछ डिज़ाइन दिए हैं बने बनाए Shapes के, कलरफुल और ग्रेडियंट या इस तरह से ट्रांसपेरेंट टाइप, ठीक है। तो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप यहाँ से इसको अपनी मर्ज़ी का कलर दे सकते हो जो भी आप देना चाहते हो, ठीक है। इसके अलावा शेप आउटलाइन आपको मिल जाती है। आउटलाइन मतलब जो इसके शेप के बाहर की लाइन आ रही है ना, उसे कहते हैं आउटलाइन स्ट्रोक या बॉर्डर्स। तो ये आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा शेप इफेक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे अभी हम लोग पिक्चर इफेक्ट्स देख कर आए थे, उसी तरीके से आपको शेप इफेक्ट्स मिल जाएंगे कि आपको क्या करना है, किस तरह का करना है, ठीक है, जस्ट लाइक this, सही। ये ऑप्शन भी मैं इन डिटेल आपको एम एस वर्ड में पिक्चर ऑप्शन में पढ़ा कर आया था, तो उम्मीद करता हूँ आपने वो क्लासेस देखी होंगी और आपको ये सारी चीज़ें पता होंगी, ठीक है। या अगर आप चाह रहे हो कि यार इसके अंदर लिखे हुए पे काम करना है तो उसके डिज़ाइन ये दिए हैं, फॉर्मेट्स दिए हैं, ठीक है, तो आप ये यहाँ से यूज़ कर सकते हो। नहीं अगर आपको अपनी मर्ज़ी का करना है तो ये दिया हुआ टेक्स्ट कलर, यहाँ से आप टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हो जैसा भी आपको कलर करना है। और इसके अलावा यहाँ आ जाओ तो यहाँ पर आपको दी हुई टेक्स्ट आउटलाइन के जो टेक्स्ट है हमारा उसकी आउटलाइन कैसी हो। मैं अगर इसका थोड़ा साइज़ बड़ा कर लूँ यहाँ से ताकि आपको ईजिली नज़र आए कि किया क्या मैंने, ये देखें मैं चाह रहा हूँ आउटलाइन थोड़ी सी बढ़ जाए, थिक हो जाए, तो मैं उसकी विड्थ बढ़ा दूंगा, ये बढ़ जाएगी, ठीक है। कोई इफेक्ट देना चाह रहे हो टेक्स्ट के ऊपर तो ये दिए हुए इफेक्ट, जैसे अभी हम यहाँ देख कर आए थे या इससे पहले हम Pictures में देख कर आए थे, ठीक है। यहाँ से आप जो इस पे देना चाहो रिफ्लेक्शन, तो देखो इस पे रिफ्लेक्शन आ जाएगी टेक्स्ट पे। कोई और इफेक्ट देना चाहते हो तो ये सब आप यूज़ कर सकते हो। जैसे अगर आप ट्रांसफॉर्म करना चाह रहे हो इस तरह का कुछ, तो ये भी कर सकते हो आप, यहाँ से इसको सेट करवा सकते हो कैसा हो किस तरह का हो, ये हो जाएगा जस्ट लाइक दिस। ये देखें जैसे आपने देखा होगा ना लोगो या मोनोग्राम्स में इस तरह से लिखा हुआ होता है, वो बेसिकली इस तरह से लिखा हुआ होता है, ठीक है। आगे आ जाते हैं, थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है हमें इस इलस्ट्रेशन ग्रुप में Smart Art. Smart Art हम लोग एम एस वर्ड में भी पढ़ कर आए थे और इसमें मैंने आपको एक डेडिकेटेड असाइनमेंट के तौर पर एक एग्जाम्पल भी करवाई थी कि आप समझ जाएं, देख लें कि किस तरह से Smart Art को यूज़ करना होता है। चलो अगर कोई बंदा वो देख कर नहीं आया तो मैं आज दोबारा समझा देता हूँ कि बेसिकली Smart Art क्या होता है या इस पर कैसे काम करते हैं। Smart Art क्या होता है, बेसिकली आपके डेटा को, जो भी आप डेटा लिखते हो बनाते हो, उसको थोड़ा सा ग्राफिकली रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। किस तरह से, जैसे आपको देखें ये एग्जांपल नज़र आ रही है, या मैं आपको करके दिखा देता हूँ। मैं गया Smart Art में, यहाँ पर आपको बहुत सारी कैटेगरीज की Smart Art मिल जाएंगी। आप यहाँ से जो भी लेना चाह रहे हो वो आप ले सकते हो, process wise, list wise, cycle wise, hierarchy wise, relationship, matrix, पिरामिड या पिक्चर वाइज, जैसी भी आप जो भी लेना चाह रहे हो आप ले लो। मैं यहाँ से एक बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले टर्म यूज़ कर रहा हूँ, हायरार्की। इसमें क्या होता है, बिजनेस फ्लोज या जो भी आपकी कंपनीज के फ्लोज होते हैं या किसी भी चीज़ का फ्लो डिफाइन किया जाता है इसमें, ठीक है। मैंने कहा भाई मुझे एग्जांपल के तौर पर यहाँ से, अम, ये वाला Smart Art ठीक लग रहा है, मैं ये लेना चाह रहा हूँ। मैंने कर दिया इसको ओके। ओके करने के बाद देखो यहाँ पर कुछ Shapes आ गए आपके पास कुछ इस तरह के, सही है। इसके अलावा जब आप ये लेते हो यहाँ पर आपके पास दो टैब्स आ जाती हैं, एक आती है Smart Art डिज़ाइन और एक आती है Smart Art फॉर्मेट। बेसिकली ये जो चीज़ें हैं ये क्या हैं, ये Shapes ही हैं। तो देखो अभी जो हम शेप लिया था मैंने तो वहाँ पर जो ऑप्शंस आ रहे थे वो यहाँ पर भी आ रहे हैं। ये देखो जो भी शेप सिलेक्ट करोगे वो चेंज हो जाएगा आपकी मर्ज़ी के मुताबिक, आपके कलर्स के मुताबिक, आपकी थीम के मुताबिक। तो मैंने क्या किया, यहाँ से लिया टेक्स्ट पेन। टेक्स्ट पेन लेने के बाद मैंने इन सबको करवा दिया डिलीट, ठीक है। अब मेरे पास सिर्फ एक शेप है, सही। यहाँ पर मैंने लिख लिया एग्जाम्पल के तौर पर कंप्यूटर। अच्छा, अब कंप्यूटर में दो चीज़ें होती हैं, एक होता है हार्डवेयर और एक होता है सॉफ्टवेयर। तो मैंने इंटर किया, इंटर करने के बाद मेरे पास एक और शेप आ गया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये आए इसकी कैटेगरी में, तो मैं क्या करूँगा, टैब प्रेस कर दूँगा। जैसे ही देखो मैंने टैब प्रेस किया, ये अब बता रहा है कि कंप्यूटर लिंक हो रहा है इस चीज़ से। ये क्या होगी, मैंने कह दिया इसको हार्डवेयर, ठीक है। इंटर किया ताकि एक और शेप आ जाए, ये भी इससे लिंक हो रहा है, और यहाँ पर मैंने लिख दिया सॉफ्टवेयर, ठीक है। इंटर किया अगेन, एक और शेप आ जाए, लेकिन मैं चाहता हूँ ये कंप्यूटर से लिंक ना हो। अब मैं चाहता हूँ मुझे ये बताना है हार्डवेयर क्या होता है और सॉफ्टवेयर क्या होता है। तो मैंने क्या किया, टैब प्रेस किया, ये देखो ये आ गया सॉफ्टवेयर की टाइप में। मैंने कहा नहीं पहले हार्डवेयर चाहिए, अगेन टैप कर दोगे तो ये आ जाएगा हार्डवेयर में। मैंने कहा भाई ये बताना है मुझे इस पर, या आप इसको सिलेक्ट करो, इंटर कर दो, जैसे ही आप इंटर करोगे आपके पास इसके नीचे भी आ जाएगा। अब यहाँ पर आप बता सकते हो कि भाई इसमें क्या चाहिए। सॉफ्टवेयर में मैंने जैसे लिख दिया, ये जैसे एक्सेल, इंटर किया मैंने शेप को सिलेक्ट करके। इंटर से नहीं लेना चाह रहे तो आप क्या करो, सिंपल देखो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया हुआ होता है कौन सी टैब में, Smart Art डिज़ाइंस में, ये रहा ऐड शेप, क्लिक करते जाओ, देखो यहाँ पर Shapes ऐड होते जाएंगे। जैसे यहाँ लिख दिया मैंने वर्ड और यहाँ पर मैंने लिख दिया पावर पॉइंट, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ भाई मुझे हार्डवेयर के बारे में बताना है, सिलेक्ट किया हार्डवेयर को, जैसे अभी हम इंटर से शेप इंसर्ट कर रहे थे यहाँ से भी कर सकते हो आप, ऐड शेप पे क्लिक करो और ये देखो ये आ रहा है इसके बराबर में, तो ये मुझे चाहिए इधर, क्या करो टैब प्रेस, ठीक है। इसी तरीके से आप हार्डवेयर में Shapes ऐड करके इसकी भी फ्लो आप बता सकते हो कि इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम थोड़ी सी नज़र इस पर डाल लें तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले तो टेक्स्ट पेन, टेक्स्ट पेन से आप क्या कर सकते हो, जो काम आप ऐसे कर रहे हो इसको सिलेक्ट करके लिख रहे हो, वही काम आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे अगर मुझे ये वर्ड नहीं चाहिए मैं हटा दूंगा और यहाँ पर मैं कुछ और लिख लूँगा, या यही काम मैं ऐसे भी कर सकता हूँ कि डायरेक्ट मैंने शेप पे क्लिक किया, अगर मेरे पास टेक्स्ट पेन नहीं है कोई इशू वाली बात नहीं है, डायरेक्ट मैंने शेप पे क्लिक किया और जो इसमें लिखा हुआ है उसे रेस कर दो और अपनी तरफ से कुछ लिख लो, ठीक है। या अगर आप चाह रहे हो भाई जो चीज़ राइट पे वो लेफ़्ट पे चली जाए, जो लेफ़्ट पे वो राइट पे आ जाए, तो आप इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक। या यहाँ पर आपको बहुत सारे डिज़ाइन दिए हुए हैं और Charts के, कि अगर आप ऐसा कर लो, ये देखो ये भी वही डिफाइन कर रहा है कंप्यूटर, उसके अंदर दो चीज़ें हार्डवेयर सॉफ्टवेयर, और सॉफ्टवेयर रिलेट करता है इनसे, हार्डवेयर के बारे में भी हमने नहीं बताया हुआ। कुछ ऐसा डिज़ाइन लेना चाह रहे हो ऐसा कर लो, ठीक है। ये आपको Charts के लेआउट दिए हुए हैं कि अगर आपने पहले वो चार्ट ले लिया आपको पसंद नहीं आ रही तो आप यहाँ से अपनी मर्ज़ी से उसे करवा सकते हो चेंज, ठीक है। यहाँ आ जाओ तो यहाँ पर आपको बहुत सारे कलर्स डिज़ाइंस मिल जाते हैं, जो भी आप देना चाहो, गोला गंडा जैसा आप बनाना चाहो बना सकते हो। और यहाँ आ जाओ तो यहाँ पे थ्री डी ऑप्शंस दिए होते हैं, जस्ट लाइक दिस, कुछ इस तरीके का, जैसा आपको पसंद आ रहा है वैसे आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। या अगर आप चाह रहे हो भाई मुझे यहाँ से कोई फॉर्मेट नहीं चाहिए, मैं अलग अलग इंडिविजुअल अप्लाई करना चाहता हूँ इन पे, ठीक है, तो फॉर्मेट में आ जाओ, किस शेप पे करना है, मैंने कहा इस पे अलग कलर करना है, कैसा, यहाँ से बता दो। मैंने कहा भाई इस पे अलग कलर करना है, शेप फिल में जाओ, यहाँ से बता दो, ठीक है। यहाँ से आप इंडिविजुअल इंडिविजुअल कलर्स कर सकते हो, जैसे अभी हम Shapes के कर कर आए थे, तो बेसिकली ये Shapes ही हैं, बस इनको ज्वाइन किया हुआ है, एक फ्लो बताया हुआ है कि देखो इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, एंड सो ऑन, सही है। तो यहाँ से ये देख सकते हो आप। इसके अलावा टेक्स्ट फिल, टेक्स्ट इफेक्ट्स मिल जाएंगे, अभी जो अभी हम शेप में देख कर आए थे वो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो कि इसमें जो लिखा हुआ है उसका कलर क्या होना चाहिए, किस तरह का होना चाहिए, और अगर कोई इफ़ेक्ट हो उस पर तो कौन सा इफ़ेक्ट होना चाहिए, रिफ्लेक्शन, ग्लो, शेडो, ये आप यूज़ कर सकते हो, ये देखो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपकी समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास स्क्रीनशॉट। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर मुझे किसी भी चीज़ का स्क्रीनशॉट लेना है या अगर मैं कुछ सर्च करके यहाँ लिखना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, मैं वहाँ जाऊँगा। जैसे अगर मेरे पास ये गूगल क्रोम है और यहाँ पर मैं कुछ सर्च कर लेता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे एक्सेल के बारे में सर्च कर लिया। अब मैं चाहता हूँ कि भाई एक्सेल के बारे में जो मैंने सर्च किया है ना वो मुझे वहाँ पर लिखना है। ये चीज़ जो लिखी हुई है ना, ये डेफिनेशन इसकी एक्सेल की जो आ रही है, ये मुझे अपने एक्सेल पर लिखनी है। तो मैं क्या करूँगा, पहले यहाँ आऊँगा, फिर दोबारा एक्सेल पे जाऊँगा, यहाँ लिखूँगा, फिर यहाँ आऊँगा, तो इसमें काफ़ी मसला होगा और टाइम भी बहुत लगेगा। तो आप क्या करो, आप जो स्क्रीनशॉट में देखो ये दिखा रहा है आपको अवेलेबल विंडो में एक विंडो जो अभी हमने गूगल की खोली हुई, लेकिन मुझे पूरी विंडो नहीं चाहिए। मैं चाहता हूँ जितना पार्ट मुझे लिखना है ना सिर्फ उसी का स्क्रीनशॉट हो जाए। तो मैं करूँगा यहाँ से स्क्रीन क्लिपिंग, और जो पार्ट आपको चाहिए वो आप ऐसे सिलेक्ट कर लो, यही चाहिए था, ये आ गया। अब यहाँ से देखते जाओ और यहाँ लिखते जाओ, ठीक है। और ये कैसे आएगा, ये भी एज आ पिक्चर आएगा, जैसे भी हम लोग पिक्चर लेकर आए थे, ठीक। अच्छा, इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट हम लोग आगे। तो नेक्स्ट ग्रुप दिया हुआ है हमें चार्ट। अब चार्ट होती क्या है पहले इसको समझ लेते हैं, देन इस पर फिर वर्किंग करेंगे। चार्ट का काम ये होता है कि आपके पास जो डेटा है, अभी हम लोग ये पढ़ कर आए थे Smart Art, इसका काम मैंने आपको बताया था। आपके पास जो भी डेटा है, journal data, journal in a sense उसमें नंबर्स हों, अल्फ़ाबेट्स हों, कैरेक्टर्स हों, स्पेशल कैरेक्टर्स हों, सिम्बल्स हों, डजेंट मैटर। ये Smart Art आपके डेटा को ग्राफ में रिप्रेजेंट कर देगा, किसी भी टाइप का डेटा हो। जैसे अभी हम एक एग्जाम्पल भी कर कर आए थे, कंप्यूटर की हायरार्की बताई मैंने आपको कि कंप्यूटर में क्या क्या होता है, उसके उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं वगैरह वगैरह। तो अब ये जो चार्ट है ये भी सेम काम करता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिक डेटा पे। ये रिप्रेजेंट करता है ग्राफ में किसको, न्यूमेरिक डेटा को। अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे मैं आ गया इस शीट पे, यहाँ पर मैंने कुछ डेटा लिया हुआ है, एक कॉलम लिया हुआ है एरिया, सेल, एक्सपेंस और प्रॉफिट। पहला कॉलम लिया है मैंने एरिया, दूसरा सेल्स, तीसरा एक्सपेंस और चौथा प्रॉफिट। अच्छा, इसमें मैंने सिंपल कुछ भी नहीं किया हुआ, ये लिखा हुआ है, ये भी लिखा हुआ है और एक्सपेंस भी लिखा हुआ है। जस्ट प्रॉफिट में मैंने ये लगाया हुआ है कि इज इक्वल टू सेल्स में से माइनस करवा दो एक्सपेंस, तो वो प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। एक्सपेंस मतलब जैसे मैंने कोई भी एक चीज़ बनाई, वो कितने की बनी, वो टोटल बनी एक लाख की, उसको बनाने में ख़र्चा कितना आया बारह हज़ार का, और उसमें मुझे प्रॉफिट कितना हो गया इतना। बस ये सिंपल मैंने छोटी सी चीज़ें इसमें बताई हुई हैं। मैंने क्या करा, अपने पूरे डेटा को सिलेक्ट कर लिया, चार्ट में आया। यहाँ पर आपको बहुत सारी Charts दी हुई हैं। यहाँ अगर आप आ जाओ तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है रिकमेंडेड चार्ट, कि जो एक्सेल आपको आपके डेटा के मुताबिक चार्ट दिखा रहा है जो कि आप यूज़ कर सकते हो, वो काफ़ी अच्छी है। मतलब रिकमेंड कर रहा है एक्सेल के आपको, आप इस डेटा के मुताबिक ये चार्ट लो, तो आपको यहाँ मिल जाएंगे वो Charts, रिकमेंडेड चार्ट। इसमें आ जाओ, क्लिक करो इस पर, देखो ये आ रही है रिकमेंडेड चार्ट कि ये ले लो, ये ले लो, इस तरह से ले लो, ठीक है, ये वाली यूज़ कर लो या ऐसी। ये आपको रिकमेंडेड की जा रही हैं किसकी तरफ से, एक्सेल की, ठीक है। जैसे यहाँ देखें, अगर हम मैं दिखाऊँ आपको, यहाँ पर लिखा हुआ है, सबसे पहले देखें ब्लू, ब्लू इंडिकेट जो है वो किसको कर रहा है, सेल्स को, और ये जो ऑरेंज है ये किसको इंडिकेट कर रहा है, एक्सपेंस को, और जो ग्रे है ये रिकमेंड कर रहा है किसको, प्रॉफिट को। तो अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, देखो सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट हमें हुआ है वो कहाँ पर हुआ है, गुलशन में, और सबसे ज़्यादा सेल जो हुई है वो ये गुलशन में। कैसे पता, अगर मैं आपको ये हटा दूँ, अब ज़रा यहाँ डेटा पे आ जाओ, कोरंगी में कितनी सेल हुई, एक लाख, लांडी में तीन लाख। गुलशन में कितनी सेल हुई? आठ लाख। सबसे ज़्यादा सेल कहाँ हुई है? गुलशन में। ये देखो, ये डेटा में भी आपको दिख रहा है। ये काम होता है चार्ट का कि अगर आप डेटा से, मतलब बहुत सारे लोग होते हैं, जैसे सीईओ होते हैं कंपनीज के, मैनेजर्स होते हैं, उनको ये डेटा वेटा नहीं चाहिए होता, उनको इसमें समझ नहीं आता, उनको ये चाहिए होता है ग्राफ, ये रिपोर्ट चाहिए होती है उन्हें, उसमें वो देख के इजीली समझ जाएं। देखो यहाँ से हर किसी को समझ आ जाएगा कि ये ये है, ये ये है, ये ये है। और यहाँ पर देखो गुलशन का प्रॉफिट और सेल ये दिख रही है आपको, एक्सपेंस बहुत कम है। तो अगर आप ये चाहते हो कि ये आ जाए, ओके कर दो, ये इंसर्ट हो जाएगा। और इसको आप अपने मुताबिक यहाँ पे सेट करवा लो जहाँ पर भी करवाना चाहते हो। इसको छोटा बड़ा करना है तो ये देखो, जैसे अभी आप इमेज को छोटा या बड़ा करते हुए आ रहे थे, वैसे ही आप इस ईजीली इसको भी छोटा या बड़ा कर सकते हो। जब आप चार्ट लेते हो आपके पास दोबारा दो टैब्स आ जाती हैं, एक वही फॉर्मेट टैब, क्योंकि ये सब काम शेप पे ही हुआ हुआ है, तो कलर वलर ये सब आप चूज़ कर सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। या चार्ट डिज़ाइन में आ जाओ तो यहाँ पर आपको कुछ मल्टीपल डिज़ाइन दिए हुए होते हैं जो आप यूज़ कर सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, जो आपको अच्छा लग रहा हो, ठीक है। कुछ डिज़ाइंस दिए हुए होते हैं, स्टाइल्स दिए हुए होते हैं, जस्ट लाइक दिस, ये आप यूज़ कर सकते हो जो आपको बेहतर लग रहा हो, ठीक है। या अगर आप अगर आप चेंज करना चाह रहे हो इसकी टाइप तो आप यहाँ चले जाओ, जो आप लेना चाह रहे हो वो यहाँ से ले सकते हो। हमने रिकमेंडेड में ये वाली चार्ट पहले वाली ली थी, मैं चाह रहा हूँ नहीं भाई अब मुझे कोई और चार्ट चाहिए, मैं गया ऑल चार्ट में। ये ऑल चार्ट का ऑप्शंस वही हैं जो line, pie, bar, axis, area जो आपको Insert Tab में यहाँ पे देखने को मिल रही थी। ये देखें कॉलम, लाइंस, ठीक है, ये सब मिल रही हैं। तो आप यही काम चेंज चार्ट में जाके कर सकते हो। मैंने कहा भाई मुझे चाहिए पाए में चाहिए कुछ इस तरह की या इस तरह की, ओके कर दो, वही चार्ट चेंज हो जाएगी आपकी, ठीक है। और कलर्स अगर आप देना चाह रहे हो तो आप यहाँ से कलर्स दे सकते हो, इनको जैसा भी देना चाह रहे हो जिस तरह का, वो आप इजीली इसको दे सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, ये वैसे ही हो जाएगी। ये देखें। अच्छा, अगर आप चाहते हो कि आपको बनानी है चार्ट शॉर्ट की से, तो इसकी शॉर्ट की क्या होती है? इसकी शॉर्ट की होती है आप सिंपल डेटा को सिलेक्ट कर लो और आप एफ इलेवन प्रेस करो कीबोर्ड से अपने। जैसे आप एफ इलेवन प्रेस करोगे देखो आपकी चार्ट खुद ब खुद आपके डेटा के मुताबिक बनकर आ जाएगी। और ये वही चार्ट है जो आपको रिकमेंडेड की जाती है एक्सेल की तरफ से। फिर अगर आप इसका डिज़ाइन विज़ाइन चेंज करना चाहो तो आपको ये पूरा ऑप्शन मिल जाते हैं, यहाँ से आप ईजीली देख के कर सकते हो। और ये याद रखिएगा जैसे ही आप एफ इलेवन करते हो तो आपकी जो चार्ट होती है वो आपकी एग्जिटिंग शीट पे नहीं आती, न्यू शीट पर आती है। मतलब जिस पर आपका डेटा होता है उस शीट पे नहीं आती, दूसरी शीट पर आती है, ठीक है। शॉर्ट की क्या होती है, एफ इलेवन। ऐसे करना चाहो आप ऐसे कर लो, या अभी जैसे मैंने आपको बताया कि डेटा सेलेक्ट करो, Insert Tab में जाके अपनी मर्जी से चार्ट ले लो, ये करना चाहो तो आप ये कर सकते हो, ठीक है।
अच्छा, अब आगे आ जाते हैं। अच्छा, मैं कोशिश करूँगा कि ये जो चार्ट है इस पे मैं आपको एक डेडिकेटेड एग्जाम्पल भी करवा दूँ असाइनमेंट के तौर पर, ताकि आपको और क्लियर हो जाए। सही, अच्छा, आगे बढ़ते हैं। Next spark lines. Spark lines का भी कुछ यही काम होता है कि ग्राफ में डेटा रिप्रेजेंट करना। उसके लिए मैं आ जाता हूँ, देखें यहाँ पे, यहाँ पे मैंने एक डेटा लिया हुआ है डिपार्टमेंट जनवरी फरवरी मार्च के इलेक्ट्रॉनिक्स में मेरी कितनी सेल हुई जनवरी में, इतनी फरवरी में और मार्च में। अब मैं यहाँ पे इसको ग्राफ में दिखाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मैंने इनको सिलेक्ट किया तीनों वैल्यूज़ को। स्पार्क लाइंस तीन टाइप्स की होती हैं, लाइन, कॉलम और विन या लूज। तो लाइन में गया मैं, ये बोल रहा है भाई डेटा रेंज, डेटा रेंज देखो मैं ऑलरेडी देकर आ चुका हूँ, अगर आप दोबारा देना चाहते हो तो आप यहाँ से सिलेक्ट करके दे सकते हो, ठीक है। मैं ऑलरेडी देकर आ चुका था तो मैं नहीं दे रहा इसको। आगे आ जाते हैं, बोल रहा है लोकेशन रेंज कि जहाँ पर ये आएगी स्पार्क लाइन वो कहाँ है, मैंने कहा वो ये है, ओके। तो देखो ये आ गई। अब इसमें हमें कुछ पता चल नहीं रहा है कि ये ये क्या है, क्यों क्यों है, किस वजह से है, तो क्या करूँ। देखो मैं इसमें गया, स्पार्क लाइन एक वो आ गया आपके पास टैब, और यहाँ पर आपको कुछ लाइंस देखने को मिल जाएंगी। एडिट डेटा सबसे पहले ये आपको किस में चाहिए, लाइंस, कॉलम या विन लूज में, यही रहेगा, बस क्या होगा इसकी टाइप चेंज हो जाएगी, ठीक है। हायर पॉइंट, लोअर पॉइंट और negative point, first point, last point, ये सब आपको मार्क हुए हुए मिल जाएंगे। ये अगर आप चाह रहे हो सारे आपको मार्कर्स मिल जाएं, ये मिल जाएंगे आपको। ये देखो अब आपको इजीली दिख रहा होगा कि ये वाला जो पॉइंट है ये ये है मिडिल, ये है सबसे नीचे, और ये कौन है, ये वाला, और ये सबसे ऊपर जो जा रहा है कौन होगा, ये देखो। अगर मैं इसको कम कर देता हूँ, ये है चार हज़ार, सॉरी ये है चालीस हज़ार, ठीक है। अगर मैं इसको कम कर देता हूँ, एग्जाम्पल के तौर पर मैंने इसको कर दिया तीन हज़ार, देखो पूरी स्पार्क लाइन चेंज हो जाएगी हमारी, ठीक है। या अगर मैं फर्स्ट वाले को भी कम कर दूँ, मैंने इसको कर दिया दो हज़ार, चेंज, ठीक है। इस तरह से आप स्पार्क लाइंस का यूज़ कर कर सकते हो, और ये सिर्फ न्यूमेरिक डेटा पे काम करती है। मतलब वहाँ पर हमने कैटेगरीज में ली थी ना, जैसे ये मेडिकल, जैसे यहाँ पर हम ये हेडिंग्स भी सिलेक्ट कर रहे थे, जस्ट लाइक this. इस तरह से हमने पूरे डेटा को सिलेक्ट किया था चार्ट में। स्पार्क लाइंस में ऐसा नहीं होता कि अगर आप सोच रहे हो हम इसको पूरे को सिलेक्ट कर लें या इस तरह से सिलेक्शन ले लें तो क्या होगा। अगर हम Insert Tab में जाते हैं, स्पार्क लाइन बनाते हैं, हमने कहा यहाँ चाहिए हमें, ये देखो गलत डेटा की रेंज दी है आपने। आप जस्ट इसमें किसकी रेंज दे सकते हो, न्यूमेरिक वैल्यूज़ की, जस्ट न्यूमेरिक। कॉलम में चाहिए फ़र्क क्या होगा, जैसे इस तरह से दिखा देगा आपको। इसके डिज़ाइंस आप देख लो कैसा चाहिए, किस तरह का चाहिए, सही है। इनके कलर्स आप डिफाइन कर सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, जो अभी चार्ट में कर रहे थे। मार्कर, अगर आप यहाँ से कोई मार्कर अप्लाई करते हो, हाई पॉइंट, मिड पॉइंट, ठीक है, तो जैसे ये थे मार्कर, तो इनका कलर क्या होना चाहिए ये आप बता सकते हो। नेगेटिव का क्या कलर हो, और हायर पॉइंट, हायर पॉइंट मैंने कहा ग्रीन से शो होना चाहिए। देखो सबसे बड़ा पॉइंट ये है, ग्रीन से आ रहा है। और फिर मैंने कहा भाई लोअर पॉइंट, सबसे नीचे वाला पॉइंट आना चाहिए रेड में, शायद रेड में ही आ रहा है। और फिर मैंने कहा फर्स्ट पॉइंट, पहला पॉइंट जो है वो आना चाहिए ब्लैक से, ब्लैक से हो जाएगा, ठीक है। मतलब आप पूरा इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। ऐसे ही अगर आप चाह रहे हो विन या लूज में आपको चाहिए तो आप अगेन आ जाओ, इसमें विन लूज में आ जाओ, कहाँ चाहिए, मैंने कहा इधर, और ये आ जाएगा। इसमें भी आपको इसी तरह से दिखाया जा रहा है कि आपकी सेल के मुताबिक वैल्यूज़ को ग्राफ में रिप्रेजेंट किया जा रहा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आज की ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। मैं चाहता मैं आपको पूरी एक क्लास में ये सारी चीज़ें समझा देता, लेकिन वो काफ़ी बड़ी हो जाती, फिर बड़ी वीडियोज़ आप लोग देखते नहीं हैं, तो इसलिए मैंने सोचा इनको पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाए ताकि आप लोग इजीली सीख भी लें और बोर भी ना हो और वीडियो की लेंथ भी इतनी ज़्यादा बड़ी ना हो। तो आज की क्लास में हम लोग Insert Tab Part 1 में, तो आज की क्लास जो कि क्या थी, Insert Tab Part 1, जिसमें हमने क्या सीखा, इलस्ट्रेशन ग्रुप, चार्ट ग्रुप और sparklines group. Next class में जो कि Insert Tab Part 2 होगी, जिसमें हम लोग सीखेंगे लिंक्स, टेक्स्ट ग्रुप और सिंबल्स ग्रुप, ठीक है। उसके बाद इंशाल्लाह जब हम लोग एडवांस लेवल पर आ जाएंगे तो हम लोग पाइवट टेबल क्या होती है, कैसे बनती है, क्यों बनती है, और फिल्टर्स में स्लाइसर या टाइमलाइन किसे कहते हैं, इस पर भी डेडिकेटेड वीडियोस आपको मिल जाएंगी और उसमें लिखा हुआ भी होगा कि एडवांस लेवल, ठीक है, क्योंकि अब हम लोग आ चुके हैं एडवांस। अभी नहीं, जब मैं बता रहा हूँ आपको कि जब वो वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी तो वहाँ से स्टार्ट हो जाएगा हमारा एडवांस लेवल, और उसमें सारी की सारी चीज़ें जितनी भी एडवांस में आपको पढ़ाई जाती हैं या आप लोग पढ़ते हो, सब आपको देखने को मिल जाएंगी। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि नई आने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन, नए आने वाले कोर्सेज़ की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके और आप उनको देख के उनको सीख सकें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नई क्लास के साथ, नई शॉर्ट कीज़ के साथ, नए असाइनमेंट के साथ। जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।